Class three, subject Hindi, lesson one सूरज क्या सिखलाता। कविता। प्रस्तुत कविता में कवि ने सूरज के छिपने व रात्रि में चंद्रमा के निकलने की क्रिया को बता दोनों से मिलने वाली प्रेरणा के विषय में बताया है। पुत्र, माँ यह मुझे बता दो, सूरज नित्य कहाँ जाता है? क्यों होते ही प्रातः पुनः नभ पथ पर आ जाता है? माँ, बेटा, दिन भर चलते चलते जब दिनकर थक जाता, करता वह विश्राम, सवेरे आता वह सिखलाता, करो शक्ति भर काम की जब तक मैं नभ में चलता हूँ। सो जाओ चुपचाप रात में, जैसा मैं करता हूँ, किंतु प्रातः होते ही जग जाओ, मत देर लगाओ, नित्य क्रिया से निपट काम में अपने तुम लग जाओ। माँ दिनकर सा ही जब डटकर मैं भी काम करूँगा। पुत्र, क्या वैसा ही ऊपर उठकर मैं भी चमक सकूँगा? बेटा, जब तुम काम करोगे, तन मन हृदय लगाकर, अपने में विश्वास जगाकर, भय आलस्य भगाकर, शीघ्र सफल हो जाओगे, मनचाहा फल पाओगे, विजयी कहलाओगे, तब तो चमक उठोगे तुम भी। निश्चय दिनकर साही तुम्हें देखकर पथ पाएँगे, भूले भटके राही। अब तो दोनों बालक स्कूल से लौटकर भोजन करते और चले जाते जूते बनाने की एक बड़ी दुकान पर। वहां वे जूते बनाते और पैसे कमाकर अपने माता पिता को देते। बालकों की इतनी मेहनत ने माता पिता दोनों को आश्चर्यचकित कर दिया था। स्वयं वह दुकानदार भी बालकों की कार्यकुशलता पर हैरान था। वे बड़े बड़े कारीगरों से भी अच्छे जूते बनाते। उनके बनाए जूते हाथों हाथ बिक जाते। एक दिन दोनों भाई बाजार से सामान खरीद कर लाए और दुकान में रख दिया। फिर वे माता पिता को बुलाकर ले लाए। माता पिता ने भरी पूरी दुकान देखी तो उनकी खुशी का ठिकाना न रहा। ऐसे बेटों को पाकर तो जाने उन्हें सब कुछ मिल गया था। दोनों बेटे विद्यालय से लौटकर दुकान में पिता का हाथ बटाते। देखते ही देखते शहर की जूतों की मशहूर दुकानों में उनकी गिनती होने लगी।